गॉट मॉर्णिंग एरिवर्वर्ट आज आम इस वीडियो में क्लास 7 पी युनिट 11 पेरेमिटर एंड दे लिया है कि एक्सराई्स एक्सराइज एलेवन पाइज पाइंड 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 दे एकुसराइज 11.1 इसका फिर्स्स्ट कॉस्टिन है the length and breadth of rectangular piece of land are 500 meter and 300 meter respectively find its area and cost of land if 1 meter square land cost Rs. 10,000 एक तो हमने land का area find करना है लेक उमने find करना है कि land को कितनी cost लगेगी land लेने के लिए अगर एक 1 meter square की cost Rs. 10,000 है तो पैले इसा उच्षा से पैले में रिखेंगे length of land length of land 3 meter breadth of land length of land length of land तो बैठते हैं 300 में अएरिया ऑफ लैंड ये रेक्टेंगलर पीस आफ लैंड है तो अएरिया आफ लैंड एलेंटू एक्टेंगलर के रिए लिए यूपड तो हमने अएरिया निकाल है 500 मुल्टिप्लाइब तो इसमें क्या एरिया आजाएगा फाइफ ती ता फॉप्टीन और फॉर जिरो तो मीटर स्केर तो यह में एरिया आफ लैंड निकाल यह फर्ट पार्ट का है अब निकालना की कोस्ट क्या है तो सेकिंड पार्ट शूरू करेंगे तो इसमें लिखेंगे कोस्ट ओफ वन मीटर स्केर लैंड वन मीटर स्केर लैंड की कोस्ट क्या है उपीज तैन थाउजन हमारे पास एरिया वन लैक फुटी थाउजन है तो इसकी कोस्ट क्या है गी कोस्ट ओब वन लैक फुटी थाउजन मीटर स्केर लैंड यह इस इकल टू रुपीज 10,000 multiply 150,000 तो 15 के साथ 8,0 लग रहेंगी 150 क्रोर 4, 5, 6, 7, 8 तो ये इसकी कोश्ट आ जाएगी ये हमने फर्स्ट कोश्टन की है अब हम सेकिंड कोश्टन करेंगे सेकिंड कोश्टन की स्टेट्मेंट है फाइंड अरिया उसके पार्क उस पैरिमेटर ही 320 एक पार्क है जिसका पैरिमेटर 320 है उसका अरिया फाइंड करते है तो से पहले पैरिमेटर का फोल लगाएंगी प्रेमित्रों स्केयर या प्रेशन के अंदर गीवन है तिटरों स्केयर है इस इकल्टो थी ट्वेंटी मीटर का फॉर्मॉला न फोर मुल्टिप्लाइब स्क्राइड के परिमेटर का फॉर्मला है, 4 मल्टिपैस साईड इकॉल तु 320 तो यहां से साइड निकाल लेंगे, साइड इकॉल तु 320 इस फॉर्स जेगे, डिवाइड हो जेगे, तो 4 एड सा 32, साइड हमारे पास 80 मेटर आगी, तो यहां पे दिखेंगे साइड हो और हमने find करना है area, area formula लगाएंगे area का, area of square equal to side multiply, side, 80 multiply, 80, equal to, 8, 8 सा 64, तो यह हमने second question किया है, अब हम question no.3 करेंगे, यह question no.3 की statement है, find the breadth of rectangular plot of land, if the area is 440, and the length is 22 meter, also find the barric meter, तो मैं एक question के अंदर पहले, float का area दिया हुआ है, और length दिया हुआ है, तो पहले हम दोनों चीज़े लिखेंगे, area of rectangular plot, area of rectangular plot is equal to 440 meter scale, और एक हमें length दिया, length of rectangular plot is equal to 22 meter, और हमने find करने है, breadth, तो breadth फाइंद करने के लिए, पहले area का फिर्म लागाए, पहले हैंगे, area of rectangular is equal to ln to b, तो area में question के अंदर दिया हुआ है, 440, और length 22 दिया है, और breadth हमें find करने है, तो 22 दर जाके divide कर दिया है, 440 upon 22, is equal to b, 22 के टेल पे 44 आता है, 2 पे और पिखे 0 लगा देंगे, तो breadth हमारे पास आगी, 20 मीटर, अब हमने parameter निकालना है, parameter of rectangle होगों लिखेंगे, is equal to 2 multiply l plus b, तो हमारे पास length भी है, और breadth यूँ में निकाले हुए, तो parameter निकालेंगे, 2 multiply, length plus breadth, length हमारे पास question के अंदर दिया है, 22, और breadth हमें निकाले, 20, तो हम parameter निकालेंगे, 2 into 42, 80, 4 meter parameter आ जाए, तो हम question number 3 हमने complete कर दिया है, अभी हम question number 4 करने जा रहे है, question number 4 कि treatment है, the perimeter of rectangular sheet is 100 cm, if the length is 35, find breadth, also find area, अभी है इसका उलटा है, question में parameter दिया हुए, length ये breadth find करने है, उसके बाद दिया है, तो परले हम दोनों तो जालिशेंगे, perimeter of rectangular sheet, perimeter of rectangular sheet is equal to 100 cm, और ये कमें लेंथी, length of rectangular sheet is equal to 35 cm, और बैट समने find करने तो parameter का फर्मल आएंगे, parameter is equal to 2 multiply L plus B, parameter में ये गिवन है, question के अंदर 100 is equal to 2 multiply length 35 गिवन है, और breadth हमने find करने, तो ये 2 उदर multiply इदर divide कर सकते हैं, या अंदर bracket हो सकते हैं, तो यहाँ पर हम इसको divide करने हैं, तो इदरा के divide हो जाएगा, equal to 35 plus B आजाएगा, तो यहाँ पर 2 से 100 कट जाएगा 50 गिवन है, तो 50 equal to 35 plus B आजाएगा, तो यहाँ तो यहाँ आप डैट स्पाइट करने हैं, तो 35 minus 50 में थे equal to B आजाएगा, डैट सा आगे हमारे पास 15 cm, अब हमने एरिया भी निकालना है, तो यह एरिया फ्रेक्टेंगल को फोर्म लगाएगे, यह एरिया फ्रेक्टेंगल, यह एरिकल to L into B, तो लेंग्ध हमारे पास क्वेश्चन में गिवन है 35, रेक्टम ने पाइट किये 35 into 15, 15 से मल्टिप्लेय करेंगे, 15, 5, 75, 7 करी, 15, 3, 45, 7, 52, 525 cm2 यह क्वेश्चन नमबर वहने फोर कर लिया है, इस वीडियो में आज फोरी क्वेश्चन करेंगे, बाकी क्वेश्चन नेक्ट वीडियो में करेंगे, अई होब आपको वीडियो जूरूर अच्छी लगे होगी, तो सारे question अच्छे दे समझा आगे होगे अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को like रूप कीजिएगा और चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe रूप कीजिएगा और ज्याद ज़्यादा वीडियो को share कीजिएगा और comment box में comment दो देजिए यह आपको वीडियो कहते लगे थेंक यू थेंक यू वेरी मुच्छ